अस्सलाम वालेकुम, Instrument Solution चैनल से मैं हूं तुहिन। तो आज का Video एक बहुत ही इंपॉर्टेंट Video है आपके लिए। आज का Video में आपको दिखाऊंगा डीपी Transmitter को, then flow Transmitter को मैनिफोल्ड वाल्व से आप लोग कैसे लाइन अप करेगा, देन इसको लाइन से कैसे क्लोज करेगा, आज का Video में वही आपको दिखा दूंगा। तो एक्चुअली बहुत ही इंपॉर्टेंट Video है। और इसका पहले हमारा ये जो प्रेशर Transmitter है, ये प्रेशर Transmitter से आप लोग Transmitter को कैसे लाइन अप करेगा ये लेके मेरा एक Video है, मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप चाहिए तो ये वाला भी देख सकते हैं, फिर इसका बारे में भी आपका अच्छा से आइडिया आ जाएगा। तो हमारा ये Transmitter का जो टैपिंग, ये हमारा ये पाइप का ऊपर से आ रहा है, आप देख रहे हैं। ये एक्चुअली हमारा इनलेट लाइन नीचे से ऊपर में जा रहा है, मीन्स हमारा नीचे वाला हाई साइड और ऊपर वाला लो साइड, और इधर एक ऑरिफिस प्लेट है। तो एक्चुअली Transmitter में दो साइड रहता है, एक एलपी साइड और एक एचपी साइड। इनलेट वाला एचपी में कनेक्ट होगा और आउटलेट वाला एलपी में कनेक्ट होगा। तो इधर आप देख रहे हैं हाई लेग का है, ऐसा Transmitter में लेग का रहेगा आपका हाई, और इस साइड में लो लेग का रहेगा। फिर वाला ये वाला आपको देख के जो मैनिफोल्ड वाल्व है, मैनिफोल्ड वाल्व को कनेक्ट करना पड़ेगा, नहीं तो हमारा Transmitter का रीडिंग उल्टा आएगा, मीन्स गलत आएगा, ठीक है। तो इधर से हम लोग जो एचपी वाला है, एचपी वाला और एलपी वाला को देख के अच्छा से कनेक्ट किया। तो चलिए आज का Video स्टार्ट करता हूँ। एक्चुअली हमारा प्लांट अभी रनिंग कंडीशन में है और ये Transmitter अभी लाइन पे भी है। मैं इसको आपको फिजिकली देखा नहीं सकता हूँ इसको आप लोग कैसे लाइन अप करेगा। जस्ट आपको मैं आस्ते से समझा दे रहा हूँ आप लोग इसको कैसे लाइन अप करेगा। तो देखिए हमारा ये जो मैनिफोल्ड वाल्व का isolation, equalisation, then valve vent valve है, ये सारा वाल्व क्लोज रहेगा, नहीं तो एक बार चेक करके देख लीजिए ये क्लोज है कि नहीं। फिर ये जो ऊपर में दो आप वाल्व देख रहे हैं, ये वाल्व को ओपन करना पड़ेगा। देन ओपन करने के बाद हमारा ये जो Transmitter का नीचे दो ड्रेन लाइन रहेगा, ये ड्रेन लाइन को अच्छा से ओपन करके इधर से फ्लश कर लीजिए। फिर हमारा ये जो पाइप का अंदर जितना कचरा रहेगा लाइन का, ये सारा कचरा इधर से निकल जाएगा। फिर अच्छा वाला पानी आने के बाद ड्रेन वाल्व को क्लोज कर दीजिए। फिर अभी हम लोग को ये जो मैनिफोल्ड से हमारा Transmitter को लाइन अप करना पड़ेगा। तो आप लोग कैसे करेगा, तो इधर जो दो वाल्व देख रहे हैं, ये दो हमारा मैनिफोल्ड का आइसोलेशन वाल्व है, देन ये है हमारा इक्वलाइजेशन वाल्व और ये है, ये दो है हमारा वैन वाल्व है। तो Transmitter को लाइन अप करने के लिए पहले ये जो हमारा इक्वलाइजेशन वाल्व है, इक्वलाइजेशन वाल्व को हम लोग को ओपन करना पड़ेगा। देन इक्वलाइजेशन को ओपन करने के बाद ये जो लो साइड का वाल्व है, ये लो साइड का आइसोलेशन वाल्व को ओपन करना पड़ेगा। देन ओपन करने के बाद इस साइड में जो हाई वाला वाल्व है, हाई वाला वाल्व को ओपन करना पड़ेगा। देन हाई साइड वाला वाल्व को ओपन करने के बाद हमारा जो प्रेशर है, प्रेशर डिवाइड हो के लो साइड में चला जाएगा। देन मीटर पे भी, हमारा Transmitter पे, पे भी इसका प्रेशर चला जाएगा। देन इक्वलाइजेशन वाल्व को क्लोज करना पड़ेगा। देन इक्वलाइजेशन को क्लोज करने के बाद हमारा जो प्रेशर है ये प्रेशर इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा हमारा Transmitter में। तो हमारा Transmitter को लाइन अप कंप्लीट हो गया। आप लोग ऐसे Transmitter का आ, को लाइन अप कर सकते हैं। आप चाहिए तो ये जो वैन वाल्व है, वैन वाल्व को भी थोड़ा ओपन करके इधर से भी Transmitter को ड्रेन कर सकता है। तो हम लोग अभी ये Transmitter को आप लोग लाइन से कैसे हटाएगा वही आपको दिखाऊंगा। तो सपोज देखिए हमारा Transmitter को कुछ Problem हुआ, हमारा Transmitter चेंज करना पड़ेगा। तो इसके लिए हमारा ये जो मैनिफोल्ड है, मैनिफोल्ड से Transmitter को हटाना पड़ेगा। तो आप लोग कैसे इसको हटाएगा, देखिए इसके लिए पहले हम लोग को ये जो इक्वलाइजेशन है, इक्वलाइजेशन वाल्व को ओपन करना पड़ेगा। देन इक्वलाइजेशन को ओपन करने के बाद हमारा जो प्रेशर है ये प्रेशर इस इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। देन हमारा ये जो हाई साइड का आइसोलेशन वाल्व है इसको क्लोज करना पड़ेगा। देन इक्वलाइजेशन को क्लोज करना पड़ेगा। हमारा इक्वलाइजेशन को क्लोज करने के बाद हमारा जो ये लो साइड का आइसोलेशन वाल्व है ये आइसोलेशन वाल्व को क्लोज करना पड़ेगा। फिर हमारा ये Transmitter अभी लाइन पे नहीं रहेगा। अभी आप चाहिए तो हमारा Transmitter का जो नट बोल्ट है इसको ओपन करके आप लोग Transmitter को हटा सकता है, कुछ Problem नहीं होगा। आप चाहिए तो नया Transmitter भी चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो यही है एक्चुअली हमारा Transmitter का जो लाइन अप का और लाइन से कैसे हटाएगा, ये हटाने का एक्चुअली राइट Procedure है, ठीक है। तो मेरा लगता है आज का Video में आप लोग मैनिफोल्ड वाल्व से Transmitter को कैसे लाइन अप करेगा, देन इसको लाइन से कैसे हटाएगा, वही आपको अच्छा से समझा दिया। तो मेरा Video आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ एक लाइक दे के मेरा चैनल को Subscribe कीजिए और बेल आइकन बटन को ज़रूर ऑन कर दीजिए। फिर मेरा नेक्स्ट Video वो भी आपको मिल जाएगा। और कुछ क्वेश्चन होगा तो प्लीज़ कमेंट कीजिए। धन्यवाद।